Hello guys, welcome to Tech Streamer. दोस्तों आज का वीडियो फिर से एक रिक्वेस्टेड टॉपिक के ऊपर होने वाला है। तो कुछ लोगों ने मुझसे पूछा कि YouTube के ऊपर हम अपने Live Stream को इनेबल नहीं कर पा रहे हैं, Live Stream को इनेबल करने में प्रॉब्लम आ रही है, तो लाइव स्ट्रीमिंग को कैसे इनेबल करते हैं। मैं ये नहीं बताने वाला हूँ कि लाइव स्ट्रीम करते कैसे हैं, बट उसके पहले आपको अपने YouTube के ऊपर जा करके लाइव स्ट्रीमिंग को इनेबल करना होता है, तो वो चीज़ कैसे करते हैं वो मैं बताने वाला हूँ। बहुत सिंपल, बहुत ईजी तरीका है, लेकिन कई लोगों को प्रॉब्लम आ रही थी तो एक वीडियो बना देता हूँ, ऐसा सोचा मैंने। तो दोस्तों इस वाले वीडियो को बस पूरा देखिए एंड आप बहुत ही आसानी से Live Stream को इनेबल कर पाएंगे, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। लेकिन उसके पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को Subscribe नहीं करके रखा है तो Subscribe ज़रूर से करें, साथ में बेल आइकन कॉल पर सेट करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आपको हमारे लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Guys सबसे पहले आपको यहाँ पे गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। हम क्रोम ब्राउज़र का यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं। तो अगर आपके फ़ोन के ऊपर क्रोम ब्राउज़र नहीं है तो फिर आप इंस्टॉल ज़रूर कर लीजिए इसको। सो क्रोम को ओपन करना है, उसके बाद आपको YouTube ओपन कर लेना है यहाँ पे, और आपका जो भी अकाउंट है उसको आप लॉगिन कर लीजिए। तो मेरा अकाउंट आप देख सकते हैं, मेरा एक नया अकाउंट है जो कि मैंने पहले से लॉगिन करके रखा है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसके बाद ऊपर में जो थ्री डॉट्स है उसके ऊपर टैप कीजिए और डेस्कटॉप साइट का यहाँ पे ऑप्शन आता है, उसके ऊपर टैप करके YouTube का डेस्कटॉप साइट आप यहाँ पे लोड कर सकते हैं। तो कुछ इस तरीके का आपके सामने YouTube ओपन हो जाता है। यहाँ पे आपको ऊपर में आपके जो भी नाम है उसका आइकन दिखेगा, उसके ऊपर आप टैप कीजिए और यहाँ पे YouTube स्टूडियो का ऑप्शन आता है, उसके ऊपर आप टैप कर दीजिए। फिर कुछ इस तरीके का आपके सामने पेज आ जाएगा। देख सकते हैं मेरा एक ये दूसरा वाला नया अकाउंट है, नया आईडी है, तो यहाँ पे कोई भी सब्सक्राइबर नहीं है अभी। तो आपको इस वाले पेज के ऊपर चले जाना है। यहाँ पे आपके चैनल के ऊपर कितने व्यूज़ आते हैं, कितने सब्सक्राइबर आते हैं, सारी चीज़ें यहाँ पे शो होती है। इस वाले पेज के ऊपर आपको जूम करना है और यहाँ पे जब आप नीचे आएंगे तो आपको एक सेटिंग्स का आइकन दिखता है, इसके ऊपर आप टैप कर दीजिए। अब कुछ इस तरीके का सेटिंग का आपका पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ ऐसा आपके सामने पेज ओपन होगा। इस जगह पे आपको चैनल का ऑप्शन दिखता है, उसके ऊपर आपको टैप करना है और इसके बाद आप इस साइड पे आएंगे, सॉरी इस साइड पे आप आएंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखता है फीचर एलिजिबिलिटी का, उसके ऊपर आप टैप कीजिए। और यहाँ पे दोस्तों आप नीचे में देख सकते हैं features that require phone verification का एक ऑप्शन है और ये जो चीज़ है हमारा इनेबल नहीं है, तो एलिजिबल है लेकिन हमको इसको पहले इनेबल करना पड़ेगा। तो इसके ऊपर आप टैप कीजिए और यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर आप इसको इनेबल कर लेते हैं तो आपका कस्टम थंबनेल इनेबल हो जाता है, साथ में video longer than 15 minute enable हो जाता है और यहाँ पे साथ-साथ आपका Live Streaming भी इनेबल हो जाता है। तो सबसे पहले आपको आपके फ़ोन को वेरीफाई करना होता है, फ़ोन नंबर को, तब आपका ये सारा फीचर ऑन हो जाएगा। तो इस साइड पे आप देख सकते हैं एक ऑप्शन आपको दिखेगा वेरीफाई फ़ोन नंबर लिखा हुआ, इसके ऊपर आप टैप कीजिए। इसके बाद आपके सामने एक पेज आ जाता है। यहाँ पे आपको सबसे पहले आपका कंट्री चूज़ करना है।
तो यहाँ से हम इंडिया को चूज़ करेंगे। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे दो ऑप्शन दिखेंगे, call me with the verification code या फिर टेक्स्ट मी वेरिफिकेशन कोड। तो आप कोई सा भी ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आपको आपका नंबर यहाँ पे एंटर करना है और इसके बाद नीचे में जो सबमिट का ऑप्शन है आप उसके ऊपर टैप कर दीजिए। उसके बाद जो कोड आता है आपके फ़ोन के ऊपर उसको आपको एंटर करना पड़ेगा नेक्स्ट पेज के ऊपर और जैसे ही आप कोड को एंटर करते हैं आपका अकाउंट वेरीफाई हो जाता है, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। इसके बाद दोस्तों आपका अकाउंट जैसे ही वेरीफाई हो जाता है तो फिर शायद 24 आवर्स का टाइम लगता है youtube के Live stream को इनेबल होने में, तो आपको 24 आवर्स तक वेट करना होता है। तो मैंने वेरीफाई तो कर दिया है लेकिन Live stream को इनेबल होने में हो सकता है 24 आवर्स का टाइम लगेगा। तो उसके बाद जब आप इस वाले पेज के ऊपर वापस से आएंगे अपने सेटिंग्स वाले पेज के ऊपर, तो यहाँ पे आप देखेंगे कि आपका जो ये ऑप्शन पहले इनेबल नहीं दिखा रहा था अब यहाँ पे इनेबल हो जाता है और ये सारे फीचर्स भी आपके इनेबल हो जाते हैं। हो सकता है Live stream को इनेबल होने में 24 घंटे का टाइम लगे, लेकिन उसके बाद आप आसानी से Live stream कर सकते हैं अपने YouTube ऐप के थ्रू। तो Live stream कैसे करते हैं उसके ऊपर भी मैंने वीडियो बनाया है, चैनल के ऊपर आपको मिल जाएगा, तो आप वहाँ पे से जाकर के चेकआउट कर सकते हैं। video pasand aaya तो Like करना बिल्कुल भी ना भूलें एंड साथ में दोस्तों चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिए इसी तरीके के वीडियोस को देखते रहने के लिए। Thank you very much.